सप्ताह के प्रत्यक दिन की विशेष्टा एक नई दुष्टी सप्ताह के साथ दिनों का महत हमारी संस्कृती और धार्मिक मानिताओं में गहराई से जुड़ा हुआ है हर दिन की अपनी विशेष्टा और उर्जा होती है जो हमें हमारे दैनिक जीवन को समझने में मदद करती है आये जानते हैं सप्ताह के हर दिन की विशेष्टाओं के बारे में सोमवार सोमवार को मून्ड मून्स डे के नाम से जाना जाता है जो प्राचीन रोमन धार्मिक परंपराओं के अनुसार, शुद्धिकरण और प्रायश्चित का दिन माना जाता था चंद्रमा के चर्णों और देवी देवताओं से जुड़ा ये दिन नए सिरे से शुरुआत करने के लिए आदर्श होता है मंगलवार मंगलवार का नाम नौर्स देवता ठिव के नाम पर पढ़ा है, जिसे रोमन संस्कती में मंगल के साथ जोड़ा जाता है ये दिन कारिये और उर्जा का प्रतीक होता है, और कुछ संस्कतियों में इसे संघर्ष या प्रतिसपरधा का दिन माना जाता है बुधवार गुद्धवार का नाम वोडेन के नाम पर पड़ा है, जो रोमन संस्कती में बुद्ध के समकक्ष है. ये दिन संचार और वानिजय के लिए महत्पूर्पूर्ण माना जाता है, और ये दिन जान और सुझबूज के परतीक के रूप में भी जाना जाता है. गुरुवार को थोड़ के नाम पर रखा गया है जो रोमन संस्कती में जुपिटर के समकक्ष है. ये दिन विस्तार और विकास का परतीक होता है, और कुछ संस्कतियों में इसे सुरक्षा और शुभता के दिन के रूप में देखा जाता है. शुक्रवार का नाम फ्रिक के नाम पर पड़ा है, जो प्रेम और सुन्दरता की देवी हैं. ये दिन प्यार और सौंदर्य के लिए आदर्श होता है, और कुछ संस्कतियों में इसे विश्राम और आनंद का दिन माना जाता है. शुनिवार का नाम सैटर्न के नाम पर पड़ा है, जो प्राचीन रोमन परमपराओं में विश्राम और आत्म विशलेशन का दिन होता है. रविवार को संडे के नाम से जाना जाता है, जो प्राचीन रोमन परमपराओं में उत्सव और पूजा का दिन था. सूर्य और प्रकाश के देवताओं से जुड़ा ये दिन विश्राम और पुनरुथान के लिए आदर्श होता है हर दिन की विशेशताओं को समझ कर आप अपने सप्ताह को अधिक सवस्त और सजग तरीके से जी सकते हैं विशेश रूप से शनिवार और रविवार को आत्म सुधार, सीखने और निवेश करने का ये सही समय है सप्ता के साथ दिनों में शनिवार और रविवार को सप्ताहंत माना जाता है जब अधिकांश स्कूल, कॉलेज और अफिस बंध होते हैं सप्ताहंत को वीक एंड के रूप में देखा जाना चाहिए ये समय है अपनी कमजोरियों को दूर करने का इस समय का उप्योग नए कौशल सीखने, नई किताबें पढ़ने, नई जगहों की यात्रा करने और उन लोगों से मिलने में करना चाहिए, जिन से आप मिलना चाहते हैं सप्ताहंत एक महत्वपूर्ण अफसर है, इसे सही तरीके से निवेश करें